महाराष्ट्र के एक शहर की घटना है। कहते हैं कि एक लड़के लड़की की शादी होने वाली थी और उनके माता पिता ने सोच रखा था कि हम अपने बेटे बेटी की बड़ी धूमधाम से शादी करेंगे, ऐसी शादी करेंगे, ऐसी शादी करेंगे कि आज तक इस शहर वालों ने वो शादी नहीं देखी और इसलिए वो करोड़ों का खर्चा उस शादी में करने वाले थे। लड़के और लड़की ने, यानी होने वाले वर और वधु ने आपस में मीटिंग की और मीटिंग करने पर यह सोचा कि हम कितनी ही बड़ी शादी कर लें, कितनी ही भव्य शादी कर लें, नई शादी नौ दिन और खींचा तानी तेरह दिन। कैसी भी भव्य शादी हो, कैसी भी विराट शादी हो, लेकिन लोग तो कुछ दिन याद रखेंगे और फिर भूल जाएंगे। शादी के नाम पर अनाप शनाप खर्चा करते हैं। पहले तो एक एक रुपया बचाते हैं, मेहनत करके कमाते हैं और फिर पानी की तरह पैसा बहा देते हैं। चार दिन लोग याद रखते हैं और फिर भूल जाते हैं। लेकिन व्यक्ति बस अपनी मान बढ़ाई के चक्कर में अपने आप पर संयम रख नहीं पाता है, कंट्रोल नहीं रख पाता है। तो उन्होंने मीटिंग की और मीटिंग करने के बाद ये निष्कर्ष निकाला, तो क्यों ना हम एक कुछ ऐसा नया कदम उठाएं कि जो आने वाले कल के लिए यादगार बन जाए, आने वाले कल के लिए शानदार बन जाए। और ये सोच करके दोनों आपस में सहमत हुए और दोनों ने अपने अपने माता पिताओं से बात की और माता पिता से पूछा मीटिंग करके कि आप ये बताइए कि हमारी शादी पर आप कितना खर्चा करने वाले हैं। तो दोनों के मम्मी पापा ने कहा कि हम लगभग 10-10 करोड़ का खर्चा करने वाले हैं। जैसे ही बेटे बेटी ने ये सुना, लड़के लड़की ने ये सुना, तो उन्होंने अपने पिताजी से कहा कि पिताजी पिताजी, अगर आप हमें सच्ची खुशी देना चाहते हैं, हमें सच्चा आनंद देना चाहते हैं, हमें सच्चा तोहफा देना चाहते हैं, तो हमारा निवेदन है कि हमारी शादी में ये खर्चा करने की बजाय ये रुपए हमें दे दीजिए। ये सुन करके दोनों के मम्मी पापा चौंके, ये क्या कह रहे हो, रुपए तुम्हें दे दें, खर्चा ना करें, बात समझ में नहीं आई। तो होने वाले वर वधु लड़के लड़की ने कहा कि दरअसल हम ये शादी बहुत ही सादगी से करना चाहते हैं और ये जो राशि है 20 करोड़, ये हम अपने गरीब और जरूरतमंद भाई बहनों में, साधर्मी परिवारों में लगाना चाहते हैं।
ये सुना तो माता पिता हतप्रभ रह गए। उन्होंने भी सोचा, विचार किया, चिंतन किया, मनन किया और उसके बाद अपने बच्चों की पीठ थपथपाई, अपने दोनों बच्चों की पीठ थपथपाई और कहा, अरे तुम्हारी इतनी बड़ी सोच, इतनी बड़ी भावना, हमें तुम्हारी सोच पर गर्व है। और कहते हैं कि उन्होंने जमीन का चयन किया और उस जमीन पर 108 फ्लैट बनवाए। कितने? 108 फ्लैट बनवाए और अपनी शादी का आयोजन भी उसी जमीन पर किया। और शादी करने के बाद वो 108 फ्लैट की चाबियां गरीब और जरूरतमंद भाई बहनों को, साधर्मियों को उन्होंने गिफ्ट प्रदान कर दी। परिणाम ये आया कि उनकी ये महान पहल घटना न केवल महाराष्ट्र में वरन पूरे राष्ट्र में चर्चा का विषय बन गई और हर अखबार के फर्स्ट पेज पर उस घटना का जिक्र हुआ। जब हमने ये घटना पढ़ी तो हमने भी यहाँ बैठे बैठे उनकी पीठ थपथपाई, उनको सलाम किया कि वाह रे वाह, इसे कहते हैं सेठ, इसे कहते हैं महान सोच, इसे कहते हैं महान भावना और महान जीवन। ये घटना पढ़ करके, सुन करके, देख करके हमें ये प्रेरणा मिली कि हमें अपना पैसा शादियों में पानी की तरह बहाने की बजाय उसका सार्थक और सही उपयोग करना चाहिए। याद रखिएगा, खाया पिया अंग लगेगा, दान दिया संग चलेगा और बाकी बचा जंग लगेगा। इसलिए अपने धन को उसका सार्थक और सही उपयोग करें ताकि वो आने वाले कल के लिए यादगार बन जाए, शानदार बन जाए। अगर हम इस तरह से कोई एक अच्छा कदम उठाते हैं, एक अच्छा काम करते हैं, तो मानकर चलिए जो खा गया वो खत्म कर गया, जो दे गया वो ले गया और जो छोड़ गया वो जख मार गया। अगर हमने समय रहते अपने तन का, मन का, धन का सार्थक और सदुपयोग कर लिया, अपने धन को जरूरतमंद साधर्मी भाई बहनों में लगा दिया, तो मानकर चलिए हमारा तन भी धन्य हो जाएगा, हमारा मन भी धन्य हो जाएगा और हमारा पूरा मनुष्य जीवन भी धन्य धन्य हो जाएगा।